तो आज हम कक्षा छः में विषय विज्ञान में पाठ चार वस्तुओं के समूह बनाना में भाग तीन पढ़ेंगे और समझेंगे। जैसा कि बच्चों हमने भाग एक और दो पढ़ा भी है और समझा भी है, इसलिए अब हम भाग तीन स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे कि बच्चों हमने भाग दो में हमारा लास्ट टॉपिक था कि कौन सी वस्तुएँ पानी में तैर सकती हैं और कौन सी वस्तुएँ नहीं, तो उसके लिए हमें क्रियाकलाप करना था जो हम अब करेंगे। बच्चों जैसे कि आप लोग इस पात्र में देख रहे हैं कि कुछ वस्तुएँ यहाँ पर पा, पानी के नीचे बैठ गई हैं और कुछ वस्तुएँ पानी के ऊपर तैर रही हैं। तो बच्चों यह कैसे होता है? तो बच्चों अन्य चीज़ वस्तुएँ जो कि वजन में भारी होती हैं अर्थात धातु की बनी होती हैं, वे वस्तुएँ पानी में डूब जाती हैं और जो वस्तुएँ धातु की नहीं बनी होती अर्थात कि जिनका द्रव्यमान और वजन हल्का होता है, वह चीज़ वस्तुएँ पानी के ऊपर तैरती हैं। अन्य डूबकर गिलास नहीं तली में पहुँच गए थे। अर्थात कि बच्चों यह क्रियाकलाप करने का मतलब यही है कि हमें यह ध्यान में रखना है कि कौन सी वस्तुएँ पानी में डूब रही हैं और कौन सी नहीं। तो, तो इस क्रियाकलाप को करने से हमें यह पता चलता है कि जो चीज़ वस्तुएँ धातुओं और ठोस पदार्थों की बनी होती हैं वे वस्तुएँ पानी में सरलता से डूब जाती हैं और जो वस्तुएँ हल्की होती हैं वजन में और जिनका द्रव्यमान भी बहुत ही कम होता है वह वस्तुएँ पानी में डूबती नहीं है, बल्कि वह वस्तुएँ तैरने लगती हैं। तो हमें क्रियाकलाप कैसे करना है? हमें गिलास लेना है, उसमें पानी भरना है और जो चीज़ वस्तुएँ हमने जमा की थी उनमें से एक एक वस्तु हमें उस गिलास में डालनी है, जिससे उनमें से कुछ वस्तुएँ पानी में डूब जाएँगी और कुछ वस्तुएँ पानी में तैरने लगेंगी। जैसे कि हम इस चित्र में देख सकते हैं कि लोहे की कील, लोहे के सिक्के और चाबी पानी में डूब गई है, बल्कि पेड़ के पत्ते, टमाटर का फल और अन्य पदार्थ, लकड़ी जो पानी के ऊपर तैर रही हैं। इससे हमें यह पता चलता है कि जो वस्तुएँ धातु की बनी होती हैं वह पानी में डूब जाती हैं और जो वस्तुएँ वजन में हल्की होती हैं वह वस्तुएँ पानी में डूबती नहीं हैं। जैसे कि मैं किसी और चीज़ की बात करूँ तो रुई, रुई पानी में डूबती नहीं है, परंतु अगर हम पत्थर लें तो पत्थर पानी में डूब जाता है। तो हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब बात करते हैं हम पारदर्शिता की।
सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं कि पारदर्शिता का मतलब क्या होता है। पारदर्शिता अर्थात कि आप जिन वस्तुओं के आर पार देख सकते हो उन्हें हम पारदर्शिता कहते हैं, और जिन वस्तुओं के हम आर पार नहीं देख सकते उन्हें हम अपारदर्शिता कहते हैं। ओके बच्चों, तो अब हमें यह जानने के लिए और समझने के लिए एक खेल खेलते हैं। आपने लुका छुपी का खेल खेला होगा। तो जिस वस्तु के पीछे हम छिपते हैं, अगर हम उस वस्तु के आर पार दिखाई दे रहे हैं तो वह पारदर्शिता है, और अगर हम उस वस्तु के आर पार नहीं दिखाई देते तो वह वह कैसा है? अपारदर्शिता। जैसा कि मैं बात करूँ, अगर हम किसी दीवार के पीछे छिपते हैं तो वह अपारदर्शिता है, क्योंकि हम दीवार के आर पार दिखाई नहीं देते। परंतु अगर हम किसी कांच के पीछे छिपते हैं तो वह अपारदर्शिता है, क्योंकि हम कांच के आगे पीछे दिखाई देते हैं। तो बच्चों, जैसे कि हमने यहाँ पे कुछ उदाहरण लिए हैं कि कांच कांच के जो बर्तन हैं वह अपारदर्शित हैं। जैसे कि आपको यह गिलास दिखाई दे रही है कि इस गिलास में, यह गिलास कांच की बनी हुई है और इसमें पानी है, तो हम पानी को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि पानी स्वच्छ है या गंदा, जिससे यह सिद्ध होता है कि कांच क्या है, पारदर्शिता है। जैसा कि बच्चों, यहाँ पर बूझो ने तीन पदार्थ लिए हैं, जिसमें से वह आर पार देखने की कोशिश कर रहा है, जिसमें से इस पदार्थ में वह आर पार देख सकता है, जिसे हम पारदर्शिता कहते हैं, और इस पदार्थ में वह आर पार नहीं देख सकता, जिसे हम अपारदर्शिता कहते हैं। और बच्चों, इसमें से बुझो देख रहा है पर उसे स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे रहा है, तो इस चीज़ को हम क्या कह सकते हैं? पराभासी पदार्थ। कौन सा पदार्थ? पराभासी पदार्थ। बच्चों, जिस वस्तु के आर पार हम देख सकते हैं उसे हम पारदर्शित वस्तु कहते हैं। जिस वस्तु के हम आर पार नहीं देख सकते उसे हम अपारदर्शित वस्तु कहते हैं। और जिस वस्तु के हम आर पार देख सकते हैं परंतु हमें वह वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई न दे तो उसे हम पारभासी पदार्थ कहते हैं। जैसा कि आपको इस आकृति में दिखाई दे रहा है कि यह बूझो आर पार देखने की कोशिश कर रहा है पर हमें दिखाई कैसा दे रहा है? धुंधला। तो यह कैसा पदार्थ है? अपार, सॉरी बच्चों, पारभासी। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं।
बच्चों, हमने जो अभी समझा कि ऐसे पदार्थ जिनमें वस्तुओं को देख सकते हैं उन्हें हम पारदर्शी कहते हैं, जिन वस्तुओं को हम नहीं देख सकते उन्हें हम अपारदर्शी कहते हैं, और जिन वस्तुओं को हम देख तो सकते हैं परंतु बहुत स्पष्ट नहीं दिखा दिख, दिखता उसे हम पारभासी कहते हैं। कागज पर तेल लगाकर उससे हम अगर आर पार देखें तो हमें दिखाई तो देगा परंतु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देगा। वह पदार्थ कैसा कहलाएगा? पारभासी। क्या आप पारभासी पदार्थों के कुछ और उदाहरण पर सोच विचार कर सकते हैं? जैसा कि बच्चों, अगर हम बात करें, पहले हम बात करते हैं पारदर्शी पदार्थ की, तो उसमें सर्वप्रथम किसका नाम आता है? कांच का, क्योंकि कांच के हम आर पार स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। पार बच्चों, पारदर्शी पदार्थ के बहुत ही कम उदाहरण देखने को मिलते हैं, परंतु अपारदर्शी वस्तुओं के अनेकों उदाहरण हैं, जैसे लकड़ी, दीवार, धातु और भी बहुत सारी चीज़ें। उसी प्रकार हम क्या हम पारभासी वस्तुओं के भी उदाहरण दिमाग में सोच सकते हैं? क्या हम उसे समझ सकते हैं? जैसे कि हम बात करें तो हमने भी उदाहरण लिया था, कागज़ पर अगर हम तेल लगा दें और उसके आर पार देखने की कोशिश करें तो हमें दिखाई तो देगा पर स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता। उसी प्रकार अगर हम किसी रुपट्टे से या किसी कम्बल से आर पार देखने की कोशिश करें तो हमें दिखाई तो देता है पर स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता, जिसकी वजह से वह कैसा पदार्थ कहलाता है? पारभासी। ओके बच्चों बच्चों हम एक और क्रियाकलाप कर सकते हैं। हम क्या कर कर सकते हैं कि मोबाइल का टॉर्च जला दें और उसके ऊपर हाथ रख दें और फिर हम रोशनी को देखें तो रोशनी हमें दिखाई देती है पर स्पष्ट रूप से नहीं, तो वह वह कैसा उदाहरण कहलाएगा? पारभासी उदाहरण कहलाता है। ओके बच्चों, तो हमने यह सीख सीख लिया है कि पदार्थों की असली भिन्न दिखावट होती है तथा उसके जल अथवा अन्य पदार्थों में मिश्रित होने के ढंग विभिन्न विभिन्न होते हैं। वे जल में तैर अथवा डूब सकते हैं अथवा पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी हो सकते हैं। पार पदार्थ का समूहन करके गुणों के समानताओं अथवा विभिन्नताओं के बारे के आधार पर किया जा सकता है। हमें पदार्थों को समूह में रखने की आवश्यकता क्यों पड़ती है? दैनिक जीवन में हम प्रातः पदार्थों का उपयोग करते हैं।
और घर में हम अपनी वस्तुओं का भंडारण अर्थात सामान्यतः इस प्रकार करते हैं कि एक जैसी वस्तुएं एक साथ रख, रखी होती हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि किचन में केवल खाना उपयोगी वस्तुएं रखी जाती हैं, देखा है आपने? तो यह सरल बात है कि हम वस्तुओं का समूह बनाकर क्यों रखते हैं, क्योंकि हमें यह पता होता है कि कौन सी वस्तु किस लायक है, इसलिए उसे उस स्थान पर रखा जाता है। हम कागज़ की वस्तु किचन में नहीं रख सकते और किचन की वस्तु हम ऑफिस में नहीं रख सकते, क्योंकि इसका वहाँ उपयोग नहीं होता। प्रातः सभी प्रकार के बिस्कुटों के अपनी दुकान के एक कोने में रखता है, सभी साबुनों को अन्य स्थान पर, जबकि अनाज तथा दालों को भंडारण किसी अन्य स्थान पर रखता है। जैसा कि बच्चों हम एक दुकान का उदाहरण लें तो आपने दुकान पे देखा होगा कि जो बिस्किट की जगह होती है वहाँ पर आपको केवल बिस्किट ही बिस्किट दिखाई देते हैं। जहाँ पर अनाज का भंडार होता है वहाँ आपको केवल अनाज ही दिखाई देता है, और जहाँ आपको अन्य खाद्य पदार्थों का स्थान होता है वहाँ पर आपको अन्य पदार्थ ही देखने को मिलते हैं। इस प्रकार के समूहन के लाभप्रद लाभ यह है कि पदार्थों को इस प्रकार समूह में बांटकर उनके गुणों का अध्ययन तथा इन गुणों के किन्हीं भी पैटर्नों का अवलोकन करना सुविधाजनक बन जाता है। इसके विषय में तो बच्चों हमारा पाठ यहीं पर समाप्त होता है। आई होप कि आपको यह तीनों भाग अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो बच्चों हमारा पाठ और वीडियो दोनों यहीं पर समाप्त होता है। नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you.